नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy के Hindi practice batch में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अभी तक हम लोग ये डिसाइड किए थे कि जो आपकी डेली हिंदी वीडियो वाली क्लास होगी और जो आपको इसके बाद पीडीएफ मिला करेगी, ये हफ्ते में केवल पाँच दिन होगी। परंतु अभी जो ये आपका यहाँ पर चल रहा है वो केवल तीन तीन शब्द ही आपको दिए जा रहे हैं, जो कि कहीं से भी आपका बहुत ज़्यादा बर्डन आपके ऊपर नहीं क्रिएट होगा हफ्ते में। इसलिए अब हमारा ये विचार है कि इसको सप्ताह में छः दिन रखा जाए, यानी सैटरडे के दिन भी इसको रखा जाए। और बाकी जब इसको हम लोग आगे चल के दस दस या पाँच पाँच कराएंगे, सात सात कराएंगे, तब उसके बाद हम लोग देखेंगे कि इसको किस प्रकार से रखना है। उस समय अगर ज़रूरी महसूस होगा तो आपकी जो इसको हफ्ते में पाँच दिन ही कर दिया जाएगा, या फिर अगर आपका पेपर नज़दीक आएगा तो इसको हफ्ते में सात दिन भी कर दिया जाएगा। तो जैसा आपके पेपर की डिमांड के अनुसार जो भी हम लोग को कदम उपयुक्त लगेगा वैसा हम लोग कदम उठाएं उठाएंगे। आज के इस वीडियो में दरअसल हम लोग शुरू करते हैं हमारा जो डे टू का दूसरा वाले दिन का जो हम लोगों को चीज़ें डिस्कस करनी है उसको। तो सबसे पहले देखते हैं जो निबंध का कोटेशन अपने पास है वो कौन सा है। निबंध के कोटेशन में तो चलिए शुरू करते हैं। ये है कि साहिर लुधियानवी साहब का एक शेर है, इसको देख लें कौन सा है कि ले दे के अपने पास फकत एक नज़र तो है, क्यों देखे जिंदगी को गैर की नज़रों से हम। इसके मतलब यह है कि अपने पास जो विचारधारा है, अपने पास एक नज़र है, वो ठीक है, जैसी भी है वो ठीक है, वो हमारी अपनी नज़र है। हम किसी दूसरे की नज़रों से, किसी दूसरे की विचारधारा से, किसी दूसरे के ओपिनियन से क्यों हम किसी चीज़ को देखें। ठीक है, यहां पर इसकी महत्ता स्थापित की जा रही है, यानी जो स्वतंत्र विचारधारा है उसके बारे में बात की जा रही है कि दरअसल स्वतंत्र विचारधारा आपके जीवन में होना बहुत जरूरी है। स्वतंत्र चिंतन से ही व्यक्ति का सहज विकास संभव हो पाता है। अब ऐसा कैसे, तो देखिए आप जैसे देखेंगे आजकल की जो मीडिया है उसमें एक धड़ा है जो कि पूरा गवर्नमेंट के, एक धड़ा है जो कि गवर्नमेंट की केवल अच्छाई अच्छाई ही बताता है, एक धड़ा है जो कि गवर्नमेंट की केवल बुराई बुराई ही बताता है। क्या आपको इन दोनों में से क्या जरूरी है? जरूरी इन दोनों में से दोनों ही है। तो यानी आपको अच्छाई जानना भी जरूरी है और बुराई जानना भी जरूरी है, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे देश की सरकार क्या काम कर रही है। तो इसलिए आप लोगों को ये जानना तो बहुत जरूरी है, लेकिन साथ ही यह भी जानना जरूरी है कि उसमें क्या खामियां हैं, खामियां हैं। तो खूबियां और खामियां दोनों ही जानना जरूरी है। लेकिन हो क्या रहा है कि ये मीडिया जो है वो दरअसल आपको केवल ये नहीं बता रही है कि ये ये अच्छा कर रहे हैं, ये ये बुरा कर रहे हैं, बल्कि वो साथ में अपना ओपिनियन भी देते हैं कि ये अच्छा कर रहे हैं, ऐसा आज तक किसी ने किया ही नहीं, ये भगवान जैसे आ गए हैं। ठीक है, और इसी प्रकार से ये एक है वर्ग जो कि कहता है कि ये तो आज तक ऐसा देश में कभी नहीं हुआ, इस समय बहुत ही खराब स्थिति है, भविष्य एकदम चिंताजनक है, सत्यानाश है, इस प्रकार के ये लोग कह रहे हैं।
ये दोनों ही विचारधारा गलत है। आप समझिए, दोनों ही ये जो मीडिया के टाइप हैं वो गलत है। मीडिया का काम केवल इतना है कि वो आप में आपको ये बता दे कि क्या प्लस हो रहा है, क्या माइनस हो रहा है। उसके बाद ओपिनियन मेकिंग का काम ये आपके ऊपर छोड़ दे कि आपका किसी भी सरकार के प्रति क्या ओपिनियन है, वो अच्छा क्या कर रहे हैं, बुरा क्या कर रहे हैं, बस ये बताएं। जबकि ये लोग अपना ओपिनियन लोगों पर थोपने की कोशिश करते हैं। ये दोनों ही तरफ मौजूद हैं, ठीक है। तो आपको इससे बचना है। जो कोई भी एक अच्छा मस्तिष्क वाला व्यक्ति होता है उसके अंदर ये खूबी अच्छी होती है कि वो स्वतंत्र विचारधारा का होता है। ये बहुत प्रयासों से अर्जित की जाती है। आप समझिए कि कोई भी जो आप देखेंगे कि बड़े से जितने मतलब एक लर्नेड व्यक्ति होते हैं, जो एक आप कह सकते हैं कि बुद्धिजीवी टाइप के जो लोग होते हैं, उनमें आप देखेंगे कोई भी सरकार के वो एकदम समर्थन में नहीं दिखेंगे और एकदम विरोध में नहीं दिखेंगे। वो इस तरीके से बात करते हैं कि इस सरकार की ये एक खूबी है, ये एक खामी है, इस योजना की इतनी सारी खूबियां हैं तो इतनी सारी खामियां भी हैं, इन खामियों पर हमें ध्यान देना होगा, या इस टाइप से वो लोग अपनी बात रखते हैं। ये दरअसल आप लोगों को अपने कंटेंट में भी फॉलो करना है। आप जब भी निबंध लिखें तो निबंध लिखने में आपको इसी प्रकार की एक विचारधारा, इसी प्रकार की एक चिंतन पद्धति अपने निबंधों में विकसित करनी है। इसी प्रकार से आप जब जीएस के आंसर्स लिखें तो उसमें भी आप कोशिश करें कि इसी प्रकार की ही विचारधारा को आप लोग फॉलो करें, जो एकदम स्वतंत्र हो, निरपेक्ष हो, निष्पक्ष हो, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, आ, इसको हम लोग यूज कहाँ पे कर सकते हैं, जहां जहां भी स्वतंत्र विचारधारा की बात आ रही है, या फिर आप साहित्य के अवदानों में साहित्य का क्या योगदान है तो उसमें भी आप यूज कर सकते हैं कि दरअसल साहित्य ही है जो हमें सिखाती है कि किस प्रकार हमारे अंदर एक स्वतंत्र चिंतन पद्धति का विकास होना जरूरी है। साहिर लुधियानवी साहब ने कहा भी है कि ले दे के अपने पास फकत एक नजर तो है, क्यों देखे जिंदगी को गैर की नजरों से हम। तो इस प्रकार से आप कुछ एग्जाम्पल दे सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो अशुद्ध और शुद्ध शब्द है उसमें देखिए सबसे पहला जो वर्ड है, इसको थोड़ा सा इधर कर लेते हैं। कल कुछ लोगों ने कहा था कि ये जूम वाली दिक्कत है तो इसलिए अब शायद आप लोगों को दिख रहा हो। तो चलिए अशुद्ध और शुद्ध शब्द में देखें तो ये पहला वर्ड जो है वो है जगत जननी। जगत जननी ये दरअसल ये दोनों वर्ड को एक में मिला करके जगत जननी ये है शुद्ध वर्ड, तो यहां पे डबल जा आ जाएगा, ठीक है। जगत जननी ये शुद्ध वर्ड है और जगत जननी ये गलत है, ठीक है। इसको ये पेपर में पहले भी पूछा जा चुका है। इसी प्रकार से अगला जो हम लोग शब्द देखेंगे वो देखिए, न्योछावर, बहुत बार हम लोग जब बोलते हैं तो ये कॉमनली यही प्रोनाउंस करते हैं कि न्योछावर। न्योछावर गलत है वर्ड, न्योछावर होता है, यानी यहाँ पे दो मात्रा नहीं बनेगी बल्कि ये एक ही बनेगी, तो यानी एक ही मात्रा बनेगी आपकी न्योछावर। ठीक है, ये आपका सही वर्ड हो गया। तीसरा है, अक्सर पूछा जाता है श्री कृष्ण के अनेकों नाम हैं, या फिर कुछ भी ऐसा करके अनेकों वहां पे वर्ड जोड़ दिया जाता है। अब देखिए अनेकों का मतलब ही होता है बहुत सारे, यानी प्लूरल ये वर्ड खुद ही है, तो जो वर्ड खुद ही प्लूरल है उसमें अनेकों ओ की मात्रा लगा के बिंदु लगाने की जरूरत क्या है, उसको बहुवचन बनाने की जरूरत क्या है। तो दरअसल ये अनेक नाम है, अनेक ही अपने आप में प्लूरल है, तो इसलिए श्री कृष्ण के अनेक नाम है, तो यहां पर यह सही हो जाएगा। कौन से हम लोगों ने तीन वर्ड सीखे? तो पहला जगत जननी, जगत जननी नहीं होता है बल्कि जगत जननी होता है। ठीक है, दूसरा वर्ड वो कौन सा था? तो उसमें देखिए अनेकों नाम है, अनेकों नहीं होता है बल्कि अनेक होता है। और तीसरा न्योछावर, न्योछावर नहीं न्योछावर होता है। ठीक है, एक ही मात्रा लगेगी ओ की। चलिए अगला हम लोग देखते हैं तद्भव तत्सम। तद्भव तत्सम में सबसे पहला ये हो जाता है चकवा। चकवा देखिए एक पक्षी का नाम है दरअसल, जो चकवा जो है उसको तत्सम बोलते हैं चक्रवाक। इसके चकवा चकवी जो है ये पक्षियों का जोड़ा है। ये माना ऐसा जाता है कि रात में एक दूसरे से वियोग में रहते हैं, विरह की स्थिति में रहते हैं, और जैसे ही सुबह होती है तब जाके इनमें मिलन होता है। ऐसा यहाँ पर आ, मतलब पहाड़ों के साइड में इनको देखा जाता है प्रायः। और ये इनकी मतलब कहानियां भी चलती हैं चकवा चकवी की। और बाबा नागार्जुन ने इन पे एक कविता भी लिखी है, बादल को घिरते देखा है, बहुत अच्छी उसमें कुछ लाइन है। आ, बेबस उस चकवा चकवी का बंद हुआ क्रंदन फिर उन, ये शुरुआत कहाँ से है? निशा काल से चिर अभिशापित। चलिए अभी याद आएगा तो मैं बता दूंगा। बहुत अच्छी कविता है, बड़ी अच्छी है। बेबस उस चकवा निशा काल से एक दूसरे से विरहित हो। हाँ देखिए चकवा चकवी के बारे में कहा गया है, आ, मतलब पति पत्नी आप टाइप समझ लीजिए, चकवा और चकवी। एक दूसरे से विरहित हो, अलग अलग रहकर ही जिनको सारी रात बितानी होती, निशा काल से चिर अभिशापित, बेबस उस चकवा चकवी का बंद हुआ क्रंदन फिर उनमें, उस महान सरवर के तीरे शय वालों की हरी दरी पर प्रणय कलह छिड़ते देखा है, बादल को घिरते देखा है। तो ये बड़ी अच्छी कविता है बाबा नागार्जुन की, बादल को घिरते देखा है। और एक मतलब पूरी राग में है, अमल धवल गिर के शिखरों पर बादल को घिरते देखा है। ऐसे ही इनकी एक और भी कविता है, अमल धवल गिर के शिखरों पर प्रियवर तुम कब तक सोए थे, कालिदास सच सच बतलाना, इंदुमती के मृत्यु शोक पर अज रोया या तुम रोए थे।
तो इसका जब प्रसंग आएगा तो फिर आप लोगों को इसका अर्थ भी बता दिया जाएगा। फिलहाल चलिए आगे देखते हैं। तद्भव तत्सम चकवा का क्या बन जाएगा, तो चक्रवाक बन जाएगा। चक, ये चक्र हो जाएगा और ये वाक, ठीक है। तो चक्रवाक इसका हो गया। घरनी, घरनी आपको पता ही है कि गृहिणी, गृहिणी से ये वर्ड जो है सिंपल होके और घरनी बन गया है। तत्सम क्या है? तत्सम मतलब जो संस्कृत के शब्द थे और उसको उद्भव, उससे उद्भूत होके तद्भव बन गए, जो कि वास्तव में इसको सरल करने के लिए बोले जाने लगे, तो वो तद्भव हो गए। तो यानी गृहिणी को बोलने में कठिन लग रहा था तो इसको घरनी कर लिए। इसी प्रकार देखिए यूथ, यूथ एक वर्ड है, उसको जत्था बोल दिया जाता है, तो यानी जत्था तद्भव वर्ड है, आ, इसका जो तत्सम होता है वो यूथ होता है, ठीक है। यूथ का मतलब जैसे कोई ग्रुप हो गया उसको समझ लीजिए, तो जत्था यूथ, ठीक है। तो कौन कौन से तीन शब्द देखे हम लोगों ने? चकवा का चक्रवाक, जत्था का यूथ, और तीसरा कौन सा वर्ड था, तो आपका घरनी का गृहिणी, ठीक। ऐसे ही आप लोग, ये मैं जब बोल रहा हूं तो आप लोग भी अपने मन में इसको बोलते रहिए, तो इससे आपका क्या होगा कि इतने जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट शब्द हैं वो आपके यहीं इसके साथ ही में कवर होते जाएंगे, ठीक है। इसमें कुछ अलग से आप लोगों को बाद में बहुत पढ़ने की आवश्यकता नहीं रहेगी, बल्कि यहीं पे कवर होते रहेंगे। चलिए आगे देखते हैं। आदि से अंत तक वाक्यांश के लिए एक शब्द पर आते हैं और पहला शब्द है आदि से अंत तक। आदि से अंत तक का इसको क्या बोला जाता है, तो आद्योपांत, ठीक है। आदि से अंत तक को बोला जाता है आद्योपांत, लेकिन आदि और अंत, आदि और अंत को बोला जाता है आद्यंत। तो देखिए दो वर्ड हैं यहां पर, आद्यंत और आद्योपांत। अब इस प्रकार के जो कंफ्यूजिंग वर्ड हैं उन पर ज्यादा ध्यान दे लिया कीजिए। तो देखिए एक वर्ड है, एक वर्ड है आद्योपांत और दूसरा वर्ड है आद्यंत। तो देखिए ये दो वर्ड हैं। अब आद्योपांत और आद्यंत, आद्योपांत का मतलब होता है कि आदि से अंत तक, ठीक है, और आद्यंत का मतलब होता है आदि और अंत। ये इसको आप ध्यान रखिएगा और इसको चाहे तो आप अलग से लिख भी लीजिएगा, क्योंकि ये चीज बहुत कंफ्यूजिंग होती है। आपको ये दोनों ही आएगा और ये भी याद आएगा कि एक इसमें आदि और अंत था और एक था आदि से अंत तक, कौन सा था वो ये नहीं याद आएगा। तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस टाइप के वर्ड्स को। उसके बाद देखिए ताजिया रखने की जगह इमामबाड़ा, लखनऊ में है ही बड़ा इमामबाड़ा, और तो ताजिया रखने की जगह होती है वो, इसको बोलते हैं इमामबाड़ा। एक बार पूछा जा चुका है ये, और पूछे ये भी गए हैं, इनमें शायद कोई एक पूछा गया है, दोनों पूछे गए हैं, ये नहीं क्लियर है, पर ये सभी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे देखते हैं शब्द विलोम में तो विलोम शब्द मतलब इसका उल्टा क्या है, तो चांचल्य। चांचल्य बना है चंचल से, तो चांचल्य जो शब्द है, चांचल्य शब्द बना है चंचल से, ठीक है। तो चंचल का उल्टा होता है स्थिर, स्थिर से शब्द बन जाएगा स्थैर्य। तो आपसे हो सकता है कि ये चंचल का भी उल्टा पूछ ले स्थिर, और हो सकता है कि ये चांचल्य का स्थैर्य पूछ ले। लेकिन चांचल्य का स्थैर्य जब पूछेगा तो हो सकता है उसमें आपको एग्जाम्पल में, सॉरी जो ऑप्शन होता है उसमें हो सकता है स्थिर भी पूछ ले। तो अब इन दोनों में आपको सेलेक्ट करना रहेगा कि स्थिर होगा कि स्थैर्य होगा। तो ध्यान दीजिएगा जहां पे चांचल्य होगा वहां पे स्थैर्य हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेकी, नेकी मतलब किसी की भलाई करना, नेकी का उल्टा हो जाएगा बुराई या बदी। तो नेकी पर चलें और बदी से डरें ताकि हंसते हुए निकले दम, ऐ मालिक तेरे बंदे हम। ये सब प्रार्थना वगैरह होती थी, उससे आपको ये याद ही होगा। छादन, छादन का मतलब छिपाना टाइप, तो उसका उल्टा हो जाता है प्रकाशन, प्रकाश मिलाना। तो छादन का उल्टा हो जाएगा प्रकाशन। अब यहां पर देखिए कौन तीन शब्द हम लोग देखे, पहला हो जाएगा नेकी, नेकी का बदी, दूसरा हो जाएगा छादन, छादन का प्रकाशन, और तीसरा हो जाएगा चांचल्य का स्थैर्य, ठीक है। इसी प्रकार से अगर वाक्यांश के लिए एक शब्द की बात करें, आदि और अंत आद्यंत, आदि से अंत तक आद्योपांत, और तीसरा जो शब्द था ताजिया रखने की जगह इमामबाड़ा, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, महत्वपूर्ण जो पर्यायवाची शब्द हैं उनको देखते हैं। इच्छा, सबसे पहले वर्ड आता है इच्छा। अब इच्छा का पर्यायवाची क्या होता है, तो एक तो ईहा बोलते हैं, ठीक है, ईहा से मिलता जुलता ये स्पृहा है। स्पृहा वर्ड ऐसा है जो कि आप लोगों को कंफ्यूज कर सकता है, इसलिए कई बार हो सकता है कि यही वर्ड आ जाए, शायद आया भी हुआ है कि स्पृहा का मतलब क्या है। तो स्पृहा जो है वो इच्छा को ही बोलते हैं। आ, एक स्कंद गुप्त करके प्रकाश प्रसाद, जयशंकर प्रसाद जी की एक स्कंद गुप्त नाटक है, उसकी पहली लाइन है, बहुत खूबसूरत लाइन है, एग्जैक्टली तो मुझे नहीं याद है पर ऐसा ही कुछ है कि आ, राजनीतिक महत्वाकांक्षा की इच्छा व्यक्त, राजनीतिक महत्वाकांक्षा की स्पृहा व्यक्ति से बेगार कराती है, ठीक है। तो ये स्पृहा वर्ड से वो याद आ रहा है, उसका मतलब कुछ ये हुआ कि आप, आप जैसे ऐसे देख लीजिए कि अभी जैसे चुनाव का समय चल रहा है, तो जो भी लोग हैं वो आएंगे और आपसे मतलब कुछ भी आप उनसे करा लीजिए, आपके अगर दो चार लोग भी जानने वाले हैं, आप बता दीजिए कि अच्छा हाँ इस मोहल्ले में दस वोट हैं जो हम दिला सकते हैं, तो वो आपके पैर पड़ जाएंगे। तो वो बेगार कराते, बेगार का मतलब बेफालतू काम, बिना अनपेड वर्क जो है वो।
तो राजनीतिक महत्वाकांक्षा में ये चीज़ें होती हैं। आज हमारे यहाँ पे एक आए कांग्रेस के सदस्य, और उनको देख के ये मतलब मुझे बड़ा हंसी भी आई कि इतनी पुरानी पार्टी, इतनी बड़ी पार्टी, और उनके संगठन के नाम पर एक व्यक्ति भी उनके साथ में नहीं था। वार्ड मेंबर के चुनाव के लिए, पार्षद के चुनाव के लिए एक एक कांग्रेस का सदस्य नहीं था, वो खुद ही अकेले आकर वोट मांग रहे हैं, इतनी बड़ी पार्टी। तो हाथ के साथ में और कोई नहीं है, केवल हाथ अकेले ही चला आ रहा है। तो इस प्रकार का कुछ स्थिति थी। खैर चलिए, तो इच्छा जो है, इच्छा का ईहा हो जाता है, स्पृहा हो जाता है, ठीक है, स्पृहा। उसके बाद लिप्सा, स्पृहा जो है वो दरअसल बोलने में इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो स्पृहा नहीं होगा, ये गलत प्रोनाउंसिएशन है, इसका सही प्रोनाउंसिएशन होगा स्पृहा, स्पृहा। तो यानी कि यहां पर ए नहीं होगा, यहां पर आई होगा, ठीक है। तो ये इसका सही प्रोनाउंसिएशन होता है, जिसमें भी नीचे ये री लग जाए तो स्पृहा, ठीक। इच्छा का ईहा, स्पृहा, लिप्सा, लिप्सा भी बोलते हैं इच्छा को ही। लिप्सा से मिलता जुलता हो गया लालसा, ठीक है, लालसा आपको पता ही है, लालसा, लिप्सा, ईहा, स्पृहा दोनों एक जैसा मिलता जुलता है। फिर उसके बाद कामना, वासना, ये दोनों आप लोगों को पता ही है, मिलते जुलते भी हैं। अभिलाषा, आकांक्षा, ये दोनों मिलते जुलते हैं। तो आप देखिए कि इच्छा का क्या क्या हो गया, ईहा, स्पृहा, लिप्सा, लालसा, कामना, वासना, अभिलाषा, आकांक्षा, ये चार एक दूसरे से मिलते जुलते हो गए। आप लोग भी हमारे साथ साथ में इसको बोलिए एक बार, ठीक है। आगे देखेंगे तो नरक, नरक देखते हैं तो नरक का इसको यमलोक भी बोलते हैं, आप लोगों को पता है यमदूत आते हैं उठा के ले जाते हैं, ऐसा कुछ हिंदू धर्म में मान्यता है। तो ये नरक को यमलोक बोलते हैं, यमपुर भी बोलते हैं, मतलब यम का लोक है, ये यम का पुर है। जहन्नुम बोलते हैं उर्दू में, और दुर्गति बोलते हैं, ठीक है। दुर्गति यहाँ पर एक नया वर्ड है, ये दरअसल आपको ऐसे तो देखने में आसान वर्ड लग रहा है, लेकिन जब आपको ये ऑप्शन में दिया रहेगा और उसमें दिया रहेगा कि नरक के पर्यायवाची इनमें से कौन नहीं है, तो उसमें हो सकता है आपको यही लगे कि यही वाला तो नहीं है, लेकिन यह भी एक पर्यायवाची है। आगे बढ़ते हैं, निर्धन। निर्धन का पर्यायवाची हो जाएगा एक अकिंचन। अकिंचन बोलते हैं कि मतलब खाली हाथ टाइप, तो निर्धन वो हो जाएगा, कंगाल हो जाएगा, पता ही है आप लोगों को, गरीब हो जाएगा और दरिद्र हो जाएगा। ये चारों पर्यायवाची कोई भी इसमें नए नहीं है बहुत, एक अकिंचन जरूर यहाँ पर नया है, तो अकिंचन कुछ लोगों के लिए नया हो सकता है, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा।
तो चलिए आगे अब हम लोग बढ़ते हैं। इसमें पर्यायवाची में हम लोगों ने कौन कौन से सीखे, तो पहला हम लोगों का था इच्छा। इच्छा का आप लोग साथ ही साथ बोलते चलिए। इच्छा का ईहा, स्पृहा, लालसा, लिप्सा, कामना, वासना, अभिलाषा, आकांक्षा, ये चार हो गए। फिर था आपका नरक। नरक का यमलोक, यमदूत, यमपुर, यमपुर भी था, सॉरी यमदूत नहीं है, यमपुर है। फिर जहन्नुम, फिर दुर्गति। उसके बाद आपका तीसरा जो था वो निर्धन था। निर्धन का अकिंचन, अकिंचन मेन है, बाकी तो दरिद्र, गरीब, कंगाल ये सब तो कॉमन है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हम लोग आज की प्रशासनिक शब्दावली क्या है। चलिए आज की प्रशासनिक शब्दावली जो है वो है आ, पहला है अकॉर्ड। अकॉर्ड बोलते हैं समझौता को। जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो चीज समझ रहे होंगे, अकॉर्ड बहुत यूज होता है। तो अकॉर्ड का मतलब समझौता, ठीक है। कोई भी अकॉर्ड होता है, एग्जाम्पल जैसे आप देख सकते हैं कई सारे हुए हैं। तो अकॉर्ड का मतलब हो जाएगा समझौता, यानी दो पक्षों में अकॉर्डिंगली जैसे बात हुई, अकॉर्डिंग से समझ लीजिए इसको कि अकॉर्ड बनाया, अकॉर्ड का मतलब समझौता। आगे लाइबिलिटी। लाइबिलिटी जो कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं वो लोग इससे बहुत परिचित होंगे। एसेट्स, लाइबिलिटी, तो लाइबिलिटी का मतलब होता है देनदारी या देयता। तो ये दोनों ही वर्ड हैं, दोनों में से आप कोई भी लिख सकते हैं, ठीक है। एक ये पेपर में आ चुका है, तो पेपर में आया था तो इसमें देयता और देनदारी दोनों ही सही माना गया था। लाइबिलिटी जो है, लाइबिलिटी का मतलब हो जाएगा देनदारी, यानी किसी के प्रति आप लायबल हैं। जैसे आपने मुझे फीस दी है उसके लिए मैं आपके प्रति लायबल हूं कि मैं आपको क्लास दूं, तो ये मेरी अब देयता है, मेरी एक जिम्मेदारी है कि मैं आपको क्लास दूं। लेकिन यहाँ पे जिम्मेदारी वर्ड उसका मतलब समझने के लिए है, पर आपको एग्जैक्ट वर्ड लिखना होगा जो भी इसका एग्जैक्ट ट्रांसलेशन होता है वो। उसके बाद अगला जो है ये है सब्सटैंटिव। सब्सटैंटिव का मतलब हो जाता है वास्तविक, ठीक है। सब्सटैंटिव का मतलब हो जाएगा वास्तविक। कौन से तीन शब्द आज हम लोगों ने सीखे? तो पहला सब आ, जो सबसे पहला था आपका एकॉर्ड, एकॉर्ड का मतलब समझौता। दूसरा हो गया आपका वर्ड लाइबिलिटी, लाइबिलिटी का मतलब हो गया देयता या देनदारी। और तीसरा वर्ड हो गया आपका सब्सटैंटिव, सब्सटैंटिव का मतलब मूल या वास्तविक, ये कह सकते हैं, ठीक है। लास्ट पोर्शन हमारा जो मुहावरे और लोकोक्तियां, ये दोनों बेसिकली आपका मेंस में काम आता है, प्रशासनिक शब्दावली भी और मुहावरे भी। तो मुहावरे और लोकोक्तियां की अगर बात करें तो सबसे पहला है जस दूल्हा तस बनी बराता। जैसा दूल्हा है वैसा ही बारात बन गई है, जैसे आप हैं वैसे ही आपके साथी भी हैं। ये दरअसल इस बारे में बोला जाता है कि जैसे आप हैं वैसे आपके साथी भी हैं। आप देखेंगे एक जैसे किसी ने कहा भी है कि हर व्यक्ति अपने आसपास के जो गिने चुने उसके सबसे करीबी पाँच छह लोग होते हैं, उन्हीं का वो एवरेज होता है। बहुत अच्छी एक कोटेशन है। उसका मतलब ये है कि जो हमारे आसपास के सबसे जो करीबी लोग हैं उनका ही हमारे व्यक्तित्व पर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ता है। ठीक है, तो वैसे ही ये यहाँ पर कहा जा रहा है कि जैसे मतलब मान लीजिए कोई ग्रुप है उसमें सभी एक जैसे आपको लग रहे हैं, तो इस प्रकार से कह दिया जाता है कि जस दूल्हा तस बनी बराता, जैसे आप वैसे सभी हैं। फिर उसके बाद घी के दिए जलाना। घी के दिए जलाना बेसिकली किसी खुशी के पर्व को इंगित करता है, खुशी मनाने को इंगित करता है। तो जैसे जब ऐसा मान्यता है कि जब राम जी वनवास से लौटे थे तो अयोध्या में घी के दीपक जले थे, तो वो उसका जो मुहावरे से वो वहीं से वो मुहावरा बन गया कि उसका मतलब होता है खुशी मनाना, कि मतलब आपका जब सिलेक्शन हो जाएगा तो आपके घर में घी के दीपक जलेंगे। ठीक है, आगे देखते हैं चींटी के पर निकलना। चींटी के पर निकलना, चींटी आप देखेंगे तो वो जब उड़ने लगती है तो उसको ये माना जाता है कि अब वो उसकी मृत्यु निकट है। तो चींटी के पर निकलना उसका मतलब होता है नष्ट होने के करीब होना। तो इसको आप इसी प्रकार से याद कर लीजिए कि जब वो उड़ने लगती है तो मतलब वो अब बूढ़ी हो गई या फिर उसकी एक मृत्यु निकट है, इस टाइप से। ठीक है, तो चींटी के पर निकलना मतलब नष्ट होने के करीब होना। ठीक, और चलिए तो आज की क्लास हम लोग यहीं पे एंड करते हैं और जल्दी ही हम लोग अब इसको हम लोग छयों दिन लेकर चलेंगे हफ्ते में, और जल्दी हम लोग अपनी अगली क्लास में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।